एक मुन्ना नाम का हाथी जंगल में बहुत ही चिंतित रहता है और एक दिन वह चिंतित होकर आगे जंगल में बढ़ रहा होता है। इसी बीच एक बंकू नाम का खरगोश आ धमकता है और हाथी के पीछे पीछे चलता है। अचानक से हाथी का पाँव उस पर लगने ही वाला था कि वह जोरों से चिल्लाया और फिर हाथी रुक गया। उसके बाद बंकू ने हाथी से बोला कि क्या मुन्ना भाई आज आप चिंतित क्यों हैं? इसी बीच वह हाथी ने उसे बताया कि मैं तुमको नहीं पता कि जंगल में कितना चोरी हो रहा है। सभी जानवर बहुत ही चिंतित हैं, पता नहीं कौन चोरी कर रहा है। इस बात को लेकर मुझे बहुत चिंता है, मुझे रात रात तक नींद भी नहीं आती है। आखिर कौन है जो जंगल का हर चीज़ चोरी करके ले जा रहा है और किसी भी जानवर को कुछ भी पता नहीं चल पा रहा है। तभी वह खरगोश ने मुन्ना हाथी से कहता है तो इसको पता लगाना पड़ेगा। तो हाथी बोलता है तुम कैसे पता लगा पाओगे? तो वह बोलता है कि मैं कोशिश करता हूँ कि मैं कितना दूर तक पता कर पाऊँगा। और फिर वह खरगोश सोचने लगता है कि मैं जैसे भी हो उस हाथी को इसका सच बताकर रहूँगा। और फिर हाथी जो है वो अपने घर की ओर चल पड़ता है, आगे आगे जाता है। उसके बाद फिर से सोचने लगता है कि वह बंकू खरगोश कैसे मदद करेगा। लेकिन वह फिर से सोचता है कि एक बार ज़रूर वो मदद किया था, इसलिए वह कर सकता है। बंकू खरगोश अपने गुफा की ओर चल पड़ता है और हाथी भी अपने घर की ओर चल पड़ता है। दूसरे दिन बंकू खरगोश को इस बात का जानकारी लेना था कि आखिर जंगल में चोरी कौन करता है, इसलिए वह रात होने का इंतज़ार कर रहा था। रात होते ही वह अपने गुफा से निकलने लगा तो उसकी पत्नी ने उसे रोक लिया। अरे तुम कहाँ जा रहे हो इतना रात में? तो वो उसे मना किया, मैं मेरा काम है, मुझे आने दो। यह सोचकर वह जंगल की ओर रात में चल पड़ा। जैसे ही वह जंगल में कुछ दूर आगे बढ़ा तो वह देखा कि एक पेड़ में एक मंकू नाम का उल्लू एक डाल से दूसरे डाल में खूब आ जा रहा था। उसे उसको देखकर शक हुआ।
उसके बाद फिर वह उसी पेड़ के पीछे आ, रुक गया और वह फिर देखने लगा कि यह क्या चल रहा है। और वह खरगोश भी उस खर वह उल्लू भी उस खरगोश को देख लिया, परंतु वह उसको उस पर कोई उत्सुकता नहीं जताई। इतने में फिर खरगोश और भी कुछ दूर जाकर रुक कर देखने लगा तो लंकू नाम का एक चमगादड़ उसके पास आता है और यह उसको देख लेता है। फिर दोनों में आपस में बात होता है। उसके बाद वह खरगोश चला जाता है अपने घर। दूसरे दिन तुरंत सुबह होते ही वह मुन्ना हाथी उसके घर पास आ जाता है और इतने में फिर वह पूछता है कि क्या खरगोश कुछ खबर है क्या? इतने में खरगोश उसे बताना लगता है कि आ, कुछ तो मुझे सबूत मिल रहा है। रात में मैं जब बाहर निकला था तो आ, मुझे एक आ, उल्लू और चमगादड़ में दोस्ती नजर आई थी। वह सारा बात उसे बता देता है। हाथी सोच लेता है कि आज का रात मैं ज़रूर उसको देखने जाऊंगा और फिर खरगोश चला जाता है। आ, सारे जानवरों को बता दिया जाता है और फिर आ, उस दोनों खर खरगोश और चमगादड़ के बातें सुन लिया जाता है और उनको पकड़ लिया जाता है। हाथी उनका और भी दो दोस्त लोमड़ी को पकड़ लेता है और उनसे पूछताछ करने लगता है कि तुम ही लोग चोरी किए हो। वे दोनों बोलने लगते हैं कि हम लोग आपस में दोस्त हैं, हम लोग कोई भी चीज़ चोरी नहीं किए हैं। परंतु जब हाथी उन्हें बोलने लगता है कि तुम लोमड़ियों के साथ का दोस्ती मुझे समझ नहीं आती, तभी वह जोर झपट कर जब पूछने लगता है तो वह सारे उन्हें बता देते हैं कि चोरी उन्होंने ही किया था। इसी तरह चोरी पकड़ा।